nitish kumar के सामने अगर सुनील कुमार सिंह माफी मांग लेते तो संभवतः उनकी सदन की सदस्यता जो है वो बच जाती। कारी सोहेब ने अपनी टोपी उतारकर nitish kumar के सामने रख दिया और कहा कि हुजूर मुझे माफ कर दीजिए, अगली बार से मैं गलती नहीं करूंगा। नमस्कार, The India Top देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ बिरजू सिंह। आरजेडी के MLC सुनील कुमार सिंह की सदन की सदस्यता जो है वो अब खत्म हो गई, रद्द कर दी गई। आचार समिति की अनुशंसा के बाद सभापति ने बड़ी कार्रवाई की और जिसके बाद पहला पोस्ट सोशल मीडिया पर sunil singh का आता है। sunil singh एक तस्वीर और ग्राफिक्स के जरिए वो कहना चाहते हैं इसमें कि झुकेंगे नहीं साहब, चाहे जो भी कर लो। मतलब सुनील कुमार सिंह स्पष्ट तौर पर nitish kumar को लेकर कह रहे हैं कि nitish kumar के सामने वो झुकने को तैयार नहीं है, चाहे इसका परिणाम जो भी हो, मुझे फांसी पर चढ़ा दो लेकिन हम आपके सामने झुकेंगे नहीं। अब जरा सा इनसाइड स्टोरी को भी समझ लीजिए। कल मानसून सत्र का अंतिम दिन था, कल विधान परिषद में फैसला सुनाया गया, लेकिन इस बात की चर्चा विगत कई दिनों से हो रही थी कि सुनील कुमार सिंह के साथ साथ आरजेडी के एक और MLC, जिनका नाम मोहम्मद कारी सोहेब है, उनकी भी सदस्यता जो है वो रद्द की जाएगी। चूंकि इन दोनों को लेकर आचार समिति में शिकायत थी कि इन दोनों MLC ने, इन दोनों नेताओं ने nitish kumar के खिलाफ अभद्र टिप्पणी की, असंसदीय शब्दों का प्रयोग किया, nitish kumar का मिमिक्री किया। ऐसे में सदन का नियम कानून इस बात की इजाजत नहीं देती है और इसके बाद जो समिति है वो अनुशंसा करती है कि क्यों ना इन पर कार्रवाई की जाए, जिसके बाद अवधेश नारायण सिंह जो सभापति हैं उन्होंने यह बड़ी कार्रवाई जो है वो अपने मुंह से सुना दिया कि कार्रवाई सुनील कुमार सिंह पर की जाती है। वही दूसरे जो MLC थे मोहम्मद कारी सोहेब, उनको अगले सदन में दो दिनों के लिए सस्पेंड कर दिया गया। अब मोहम्मद कारी सोहेब बच कैसे गए? क्योंकि जो सूत्र बता रहे हैं कि सुनील कुमार सिंह किसी भी हाल में nitish kumar से माफी मांगने को तैयार नहीं थे। उन्होंने स्पष्ट शब्दों में पहले कह दिया था कि चाहे अंजाम जो हो, परिणाम जो हो, लेकिन nitish kumar से हम माफी नहीं मांगेंगे। वही दूसरे MLC मोहम्मद कारी सोहेब ने अपनी जो टोपी थी, जिसे मान सम्मान स्वाभिमान जो कह लीजिए आप, उन्होंने अपने सब कुछ जो है nitish kumar के सामने उतार कर रख दिया। टोपी हाथ में लेकर nitish kumar के सामने दंडवत हो गए और उन्होंने कहा कि हुजूर अगली बार से ऐसी गलती हम नहीं करेंगे। ये कारी सोहेब की मैं बात कर रहा हूँ। कारी सोहेब nitish kumar से माफी मांगे कुछ इस अंदाज में, क्योंकि जो वहां पे लोग थे, MLC थे, जो नेता थे, उनका कहना है ऑफ कैमरा कि वो माफी मांगे और माफी मांगने का तरीका उनका बहुत अजीब था, जिसके बाद nitish kumar जो है कारी सोहेब पर रहम कर देते हैं और sunil singh पर कार्रवाई हो जाती है। sunil singh पोस्ट के जरिए बताते भी हैं कि झुकेंगे नहीं साहब, चाहे आप जो कर लीजिए, परिणाम जो हो, लेकिन झुकने वाले नहीं हैं। अब जरा सा भीष्म सहनी को भी सुन लीजिए। भीष्म सहनी ने, जिनके शिकायत पर कमेटी ने जांच किया, सही उस कमेटी की रिपोर्ट में पता चला कि भाई जो आरोप है वो सही है। भीष्म सहनी से जब इंडिया टॉप के सहयोगी भीष्म सहनी से जब हमारे सहयोगी शशांक पांडे ने बातचीत की तो उन्होंने स्पष्ट तौर पे कहा कि अगर सुनील कुमार सिंह माफी मांग लेते nitish kumar से कि हुजूर माफ कर दीजिए जैसा कि कारी सोहेब ने मांगा, तो कारी सोहेब की तरह इनकी भी सदस्यता जो है वो बच जाती, लेकिन इन्होंने माफी मांगना पसंद नहीं किया, जिसके कारण परिणाम यह हुआ कि इनकी सदन की सदस्यता जो है वो छीन ली गई, इनकी सदन की सदस्यता जो है वो रद्द कर दी गई। सुनील कुमार सिंह nitish kumar के खिलाफ टिप्पणी, nitish kumar के खिलाफ फेसबुक पोस्ट के लिए जाने जाते हैं। सदन में हो या फिर सोशल मीडिया पर जो उनका प्रतिक्रिया होता है nitish kumar को लेकर, जिस प्रकार से वो कटाक्ष करते हैं उसको लेकर अक्सर वो चर्चा में रहते हैं, चाहे वो nitish kumar के साथ हो या फिर वो विपक्ष में हो। nitish kumar पर वो हमेशा अपने अंदाज में निशाना साधते रहते हैं और शायद यही बड़ी वजह है जिसके कारण आज उन्हें सदन की सदस्यता से हाथ धोना पड़ा है। अगर sunil singh माफ़ी मांग लेते, एक बार फिर से मैं कहेंगे कि sunil singh माफ़ी मांग लेते तो उनकी सदन की सदस्यता जो है वो बच जाती, nitish kumar उन्हें माफ़ कर देते, लेकिन उन्होंने माफ़ी मांगना पसंद नहीं किया। वो हाथ धो लिए सदन की सदस्यता से, वो उनको कबूल था, लेकिन nitish kumar के सामने झुकना sunil singh को कतई पसंद नहीं था, जिसके कारण sunil singh पर जो कार्रवाई हुई है वो उसी का नतीजा है। sunil singh को लेकर आपका क्या राय है, आप अपनी राय को कमेंट्स बॉक्स में रखिए। अगर आप मेरे चैनल को यूट्यूब पर देख रहे हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, फेसबुक पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो कर लीजिए।